और सोचल मीडिया पर देखके पता चल रहा है कि जबर्दस्त तयारी चल रही है हेलो एवरिवन वेलकम बैक टू माई न्यू व्लोग सुबह के हो गए हैं 7.17 और अपने सब्सक्राइबर्स भी अभी 7 की लाइन में चल रहे हैं फिलाल मैं तो अभी थोड़े जयर उपर गुम के आगया हूँ और नीचे मानसी थोड़ा गर के काम कर लिए थोड़े इसे ट्विटर सेवा कर रही है जैसा कि आप सबको पता होगा कि 14 जून का कभीर साहब का परगर दिवस है तो उसी के उपलक्ष में तीन देन का अखंड पार्ट होगा और इस बार एक दो जगेनी चार पांच जगेनी कम से कम 9-10 जगे पे कभीर साहब का परगर दिवस मनाया जाएगा तो हमारा भी आज फाइनल हो जाएगा कि हम किस टाइम और कहां पर जाएगे तो उसके बाद तो फिर तैयार स्टार्ट करनी है तो फिलाल तो अभी डेली रूटीन स्टार्ट करते हैं अभी थोड़े देर एक्सराइज करेंगे जैसे कि आप देख सकते हैं मैं तो रेडी हो गया हूँ लेकिन आज मेरा ब्रिक फास्ट और लंच लेट हो गया है मांसी अब थोड़ी से ही चेड़ रही है क्योंकि आज वो मेर से हार गई आज लेट हो गए है वो जल्दी करता सच मया जल्दी जाना है मैं को तो नहीं थोड़ा और स्लो मोशन में करो ना काम दिखाता हूँ इसके में करेग तो पता ही होगा लेट किसकी वजए से हुए है मैं तो ओन टाइम था अब क्या करूँ लेट हो गया मैं अब निकलेंगे तो शेय टाइम पर पहुंच जाए उमीद करता हूँ ट्रैफिक कम दे ले इतना स्लो मोशन से काम करने के बाद भी आयम ओन टाइम और पता नहीं कैसे हुआ इतना जलती निकल रहा हूँ तो यदि कभी ही मिलता है जो आज मिल गया मेरे को आज शायद मेरे को दूसरे प्लांक में जाना पड़ सकता है क्योंकि मेरे सेनियर सर अभी मॉर्णिंग से ही भाईं पर है फाइनली दूसरे प्लांट में जा रहा हूं है यहां से 5 km है वहां पे मेरे सीनर सर है और किसी गाड़ी का इंस्पेक्शन चल रहा है तो उसी गाम के लिए जा रहा हूं कर 10 km के एरिया में है हर बड़ी से बड़ी ओटो मुबाइल की कंपनी मिल जाएगी हर कंपनी के यहां पे प्लांट है और यहां पे प्लांट होने का सबसे बड़ा रिजन है कि यहां पे मोसम बहुत अच्छा है ना ज्यादा गर्मी होती ना ज्यादा ठंड हो कि याल मैं अच्छे लंच टाइम ओवर हो गया है लेकिन अभी थोड़ा और काम करना है उसके बाद लंच करेंगे अदे गंटे बाद लंच करेंगे आज आज बिल्कुल स्पीड़ी वाला काम हो गया कत्रा कत्रा लगा ज्यान का तो फाइनली अभी तीन बजगे हैं और अभी लंच क लेते हैं बोलने की हिमत नहीं है इनली सवाच्य हो गये हैं और अब काम कंप्लीट हो गया है आज टेक्निकल कम और प्रेक्टिकल काम ज्यादा था तो इसलिए सारा दिन है ना वहां प्रोड़क्शन लाइन में खड़ा रहना पड़ा जबर बस्त थकान होगी है थोड़ी स नहीं चुक्टिय तो अच्छे से रैस्ट करेंगे और फिर्ट तैयारी करेंगे एंड आएम डैम शूर आप जो वीडियो देख रहो आप भी किसी ना किसी आसर में जरू जाओगे तो कमेंट करके जरू बताना कि आप किस आसरम में और कब जाओगे और सोचल मीडिया पे देखके पता चल रहा है कि जबर्दस्त त्यारी चल रही है कभीर साइब प्रकट दिवस की और इस बार एक नहीं दो नहीं नो जगए भी कभीर साइब का प्रकट दिवस मनाया जाएगा फिलाल अभी साढ़े आठ हो गए है आते थोड़ा सा पो अगाया थोड़ा से रेस्ट किया नहाया दोया जब जागे थोड़ी से एनरजी आई है अब मैं थोड़ देर उपर गुमने के लिए जा रहा हूं फ्रेश थंडेवा में इपने मांसी बना देगी सिंपल सा हलका सा डिनर चावल का नहीं सिंपल लालावी उपर से गुम के आगया हूं मैं ज्यादा मन किया नहीं गूमनेगा क्यों या लसा राधा लालावी मांसी के लिए लाया हमें ब्रेड चाल भी वैसे तो हलकी होते लेकिन उसको और ही हलका कहा था तुमारो कि मैं कल का व्लोग एंड करना ही बूल गया था निच्चे से ब्रेड लेके आया और अगते में सो गया फिलाल आज चुट्टी का दिन है और टिकेट बुक होगी हमारी अगर व्लोग अच्छा लगा तो लाइक कर देना चैनल पढ़ना यह तो सब्सक्राइब कर देना मिलते हैं बोजद नेक्स व्लोग में थैंक्स वर वाचिंग पाई